हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CG Village Food चैनल में। तो आज मैं आप लोगों के लिए chawal ka tikhur की रेसिपी लेकर आई हूँ। और ये देखिए, मैंने चावल को कल से भिगो कर रख दिया था। आप पाँच से छः घंटे भिगो सकते हैं। ये जो चावल है वो घर का बना हुआ चावल है। ये देखिए, मैं पास से दिखा रही हूँ, ये टुकड़ा टुकड़ा हो चुका है, लेकिन घर का बना हुआ चावल से ये बहुत ही नए वाले चावल से बहुत ही अच्छे से बनता है। तो ये देखिए, चावल को हमें सबसे पहले पीस लेना है। और यहाँ पर मैंने जितना चावल लिया है उतना ही गुड़ लिया है, यानी मैं यहाँ पर 500 ग्राम के करीब चावल ली हूँ तो 500 ग्राम के करीब ही मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है। और गुड़ को इस तरीके से हमें तोड़ लेना है। और ये देखिए, मैं यहाँ पर सिलबट्टे से नहीं बल्कि यहाँ पर ग्राइंडर से पीस रही हूँ। आप इसको सिलबट्टे से या ग्राइंडर से कुछ भी से पीसें, बस इसका मेजरमेंट थोड़ा सा ध्यान रखना है और बनाने का प्रोसेस जो है वो थोड़ा ध्यान देना पड़ता है। तो अगर आप लोग सही तरीके से बनाना चाहते हैं तो पूरा लास्ट तक बने रहिए। और ये देखिए, मैं इसको चावल को पीसने के लिए थोड़ा सा इसमें पानी डाल रही हूँ। मैंने आधा गिलास के करीब इसमें पानी डाल दिया है और गुड़ को थोड़ा सा भीगेगा तो अच्छे से वो पिघलेगा बोल के उसमें भी पानी डाल दे रही हूँ, क्योंकि गुड़ अच्छे से पिघलता है तो उसको छान कर लेना ही ज़्यादा अच्छा रहता है। और ये देखिए, मैं इसको आप लोगों को पीस के दिखा रही हूँ और इसको एकदम चिकना सा पेस्ट बना लेना है। इसमें बिल्कुल भी दरदरापन नहीं रहना चाहिए। हमें तिखुर बनाने के लिए जितना भी चिकना होता है उतना ज़्यादा अच्छा लगता है, तो हमें एकदम चिकना इसको पीस लेना है। ये देखिए, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, एकदम चिकना रहना चाहिए। chawal ka tikhur अगर अच्छे से चिकना नहीं रहता है तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, तो हमें एकदम चिकना बनाना है इसको। और ये देखिए, यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम ऑन नहीं किया है, लेकिन जिस कढ़ाई में मुझे बनाना है उसमें मैं इसको डाल ले रही हूँ। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा कि इसको किस प्रोसेस से बनाना है। और ये मैंने और एक गिलास इसमें पानी डाल दिया है। पानी का मेजरमेंट इसमें अच्छे से देखना ज़रूरी रहता है। और ये देखिए, यहाँ पर मैंने जो गुड़ को भिगो कर रखा था मुझे लगा वो अच्छे से नहीं पिघला है, तो मैंने उसको थोड़ा सा गर्म कर लिया और गर्म करने पर वो बहुत ही अच्छे से पिघल चुका है। तो हमें गुड़ को छान कर लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गुड़ में कुछ इम्प्योरिटी रहती हैं, उसमें मतलब कुछ बालू वालू और वो गन्ने का छिलका विलका भी रहता है, तो हमें गुड़ को छान कर ही लेना चाहिए। और जिस बर्तन में मैंने गुड़ को भिगो कर रखा था उसमें मैं फिर से एक गिलास पानी डाल रही हूँ और उसको डालने के बाद मैं अच्छे से उसको हिला करके उसमें डाल दूँगी। तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि गुड़ में कितना सारा उसमें कुछ कुछ इम्प्योरिटी रहता है। उसको हम लोग बनाते समय अगर उसी में डाल देंगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, दांतों में आ जाता है। तो ये देखिए, इसको मैं फिर से इसमें छान करके डाल दूँगी।
और ये देखिए इसमें नीचे जो जमा है वो इसमें रहता है, जो कचड़ा रहता है, देसी वाले गुड़ में और ज़्यादा रहता है। तो मैं यहाँ पर देसी वाला गुड़ ही यूज की हूँ। और ये देखिए मैं यहाँ पर बाद में गैस का फ्लेम ऑन कर रही हूँ, क्योंकि हमें पहले बिल्कुल भी ऑन नहीं करना है, क्योंकि ये जो चावल का तिखुर बनाते समय ना अगर हम बिल्कुल चलाना बंद कर दें तो ये जो है बिल्कुल नीचे में जम जाता है। तो हमें इसको पहले से गैस का फ्लेम ऑन नहीं करके रखना है। और यहाँ पर मैं करीब चार गिलास इसमें पानी डाल चुकी हूँ, यानी 500 ग्राम मैंने यहाँ पर चावल लिया है तो उसमें दो लीटर पानी डाल चुकी हूँ। और इसको गैस का फ्लेम को एकदम लो टू मीडियम में ही रखना है हमें। पानी ज़्यादातर जो है गैस की फ्लेम अगर आप थोड़ा सा तेज़ रखते हैं तो उसमें ज़्यादा लग जाता है, और थोड़ा सा आप एकदम लो फ्लेम पर ही चलाते हैं तो उसमें थोड़ा सा कम पानी लगता है। ये जो पहले हमारे पुराने ज़माने के लोग बनाते थे, मतलब chawal ka tikhur, मूंग का तिखुर, ये सब शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता था, क्योंकि इसमें ना ही तेल वगैरह कुछ नहीं पड़ता था, तेल घी वगैरह, तो ये हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा रहता था। ये पेट के लिए भी बहुत अच्छा है। अभी जो गैस एसिडिटी वगैरह प्रॉब्लम होती है इसको खाने से बिल्कुल नहीं होता है। और ये जो चावल और गुड़ से बना जो चीज़ रहता है वो हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। तो इन सब चीज़ को हमें बनाना और खाना भी चाहिए, और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी रहता है। और ये एकदम सिंपल तरीके से बनाया जाता है, बस इसका नाप ही इसका मतलब एक रहता है, और इसमें थोड़ा सा बनाने में टाइम लगता है। चावल का तिखुर एकदम मतलब लो फ्लेम पे ही या फिर लो टू मीडियम फ्लेम पे हम पहले कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा जब गाढ़ा हो जाए तो एकदम लो फ्लेम पे ही हमें पकाना चाहिए। अगर फ्लेम हाई हो गया तो ये अच्छा नहीं बनता है, नीचे चिपक के वो जल जाएगा। तो हमें इस तरीके से इसको रेगुलर चलाना है। और ये देखिए मेरे जो वो तिखुर में थोड़ी सी गुठलियाँ पड़ रही थी, इस तरीके से अगर गुठली पड़ जाए तो उसमें आप समझ जाइए कि उसमें और पानी की ज़रूरत है। आप अगर उसमें फिर से पानी डालेंगे तो वो गुठलियाँ जो है अपने आप पिघल जाएंगी। तो मैंने इसको गैस की फ्लेम से नीचे उतार करके इसमें पानी डाल लिया है। आप उसी में रख के भी पानी डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें और एक से डेढ़ गिलास पानी डाला है। अगर आप कभी भी अगर चावल का तिखुर बना रहे हैं उसमें थोड़ा सा ये गुठलियाँ पड़ी हैं तो आप समझ जाइएगा कि उसमें और पानी डालना पानी डालना रहता है। पानी की कमी के कारण वो कम पानी हो जाता है तो इस तरीके से लम्स पड़ते हैं। देखिएगा वो बनते बनते पानी डाले हैं तो अब धीरे धीरे वो अपने आप पिघलने लगेगा। तो जब भी आप इसमें बना रहे हैं इसको तो एकदम लो फ्लेम पर, और पानी अगर उसमें गुठलियाँ पड़ रही हैं तो उसमें आपको पानी डालना है, उसमें डरने की ज़रूरत नहीं रहती है। पानी की कमी के कारण उसमें गुठलियाँ पड़ती हैं। चावल का तिखुर बनाते समय मतलब क्या है कि आप जितना मतलब चावल लिए हैं उससे छः से सात गुना उसमें पानी की ज़रूरत पड़ती है, और ये बहुत ज़्यादा बनकर भी तैयार रहता है।
और इसको बनाते बनाते मुझसे लगभग 30 से 40 मिनट हो चुके थे, तभी ये पक करके तैयार हुआ था। और ये देखिए हमारा चावल का जो तिखुर है एकदम गाढ़ा इस तरीके से बन करके तैयार हुआ है। तो इस तरीके से जब ये एकदम गाढ़ा हो जाए तो इसको एकदम लो फ्लेम पे ही पकाना है और ये पक कर तैयार होने वाला है। जब ये इस तरीके से चलाते हैं आप तो ये करछी में इस तरीके से चिपक जाए तो समझ जाइएगा कि ये हमारा जो है तिखुर बन करके तैयार है। मेरा थोड़ा सा ज़्यादा है इसलिए इसमें बबल्स नहीं आ रहे हैं, नहीं तो ये थोड़ा कम रहेगा तो इसमें बबल्स बनते हैं। ये ज़्यादातर जो है चूल्हे पर बहुत अच्छे से बनता है, लेकिन गैस पर भी आप इसको बना सकते हैं। तो कुछ बातों का बस ध्यान देना है कि एकदम लो फ्लेम पर पकाना है और इसमें जो है ये पकेगा तो ये करछी में जो है अच्छे से ये चिपक जाता है। एक और चीज़ रहता है कि हमारा जो है तिखुर पका है कि नहीं ये दिख, देखने के लिए मेरी दादी सास जो है क्या करती थी, उसमें ऐसे जिस करछी से बनाती थी उसको ऐसे रख करके देखती थी। ये अगर नहीं गिरता है यानी हमारा जो है तिखुर बन करके तैयार है। और ये देखिए मेरा जो है करछी अच्छे से इसमें टिक रहा है यानी हमारा जो है तिखुर बन करके तैयार है। तो इसे हमें अब थाली में निकाल लेना है। इसको थाली में निकालने के लिए इसमें तेल घी किसी भी चीज़ से ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं रहती है। मतलब इसको ऐसे भी डाल देने पर ये जो है अच्छे से पैन छोड़ देता है। तो ये देखिए इसको मैं थाली में इसको अच्छे से डाल ले रही हूँ। इसी तरीके से हमें ये जो है तिखुर बना लेना है। जो जो मैं इसमें जो टिप्स बताई हूँ उसको ध्यान में रखना है और उसी तरीके से हमें ये वाला तिखुर जो है चावल का बनाना है। इसको इस तरीके से थाली में डालने के बाद इसको थोड़ा सा इस तरीके से हिला देते हैं तो वो पूरा बराबर हो जाता है। तो आप इस तरीके से इसको हिला दीजिए, ऊपर से छूने करने कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं रहती है। इसको हिला देंगे तो वो बराबर हो जाता है। और ये देखिए जो बाकी का है उसको मैं एक ये और दूसरे प्लेट पर रख ले रही हूँ। chawal ka tikhur जो है एकदम हम लोग कम बना, कम चावल लेते हैं फिर भी बहुत ही ज़्यादा बनकर तैयार होता है। ये देखिए मैंने 500 ग्राम चावल लिया था और ये कितना सारा बनकर के तैयार हुआ है। और ये देखिए मैं इसको दो घंटे बाद दिखा रही हूँ। इस तरीके से अगर ये ऊपर से फटा रहता है यानी हमारा जो तिखुर है बहुत ही अच्छे से बन करके तैयार हुआ है, अच्छे से पका है। तो मैं आपको इसको काट करके दिखा रही हूँ। इसको दो से तीन घंटे रखने के बाद ये बहुत ही अच्छे से कट कर इसके पीसेस जो है निकल जाते हैं। और जब भी इसको हम बनाते हैं और उसके दूसरे दिन खाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा ये इसका जो है टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो आपको अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। और आप बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी आने वाली रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और ये देखिए हमारा जो है तिखुर का ये पीस बहुत ही अच्छे से निकल करके तैयार हुआ है।